इस रेसिपी की रंगत देखिए, इसका स्ट्रक्चर देखिए, है ना बहुत टेस्टी रेसिपी। ये बहुत ही आसानी से बनता है। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए टेस्टी सी रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक कटोरी ताज़ा हरा मटर लिया है। तीन मीडियम साइज़ के हमने खट्टे टमाटर लिए हैं। खट्टे टमाटर का ही इस्तेमाल करना है। अगर आपके साइज़ में टमाटर बड़े हों तो आप दो ही टमाटर का इस्तेमाल करिएगा। अब हम टमाटर का पेस्ट बना लेंगे और मटर को हम दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से दरदरा सा हमें ग्राइंड कर लेना है। इसमें कुछ इस तरह से खड़े भी मटर रहें और हमने टमाटर को पेस्ट बना लिया है और गैस पे हमने कुकर रख दिया है। कुकर गर्म हो चुका है। उसमें दो बड़े चम्मच हम सरसों ऑयल ऐड करेंगे। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं जो आपके किचन में हो। आधा चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। वन फोर चम्मच हम इसमें हींग ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और उस पर भुनेंगे। तो देखिए यह मसाला हमारा अच्छे से भुना चुका है। अब इसमें हम टमाटर के पेस्ट को ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए मसाले के साथ हमें भुनना है। अब इसमें आधा इंच ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे हम। आप ग्रेट किए हुए अदरक की जगह अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करके हम भुनेंगे। अब इसको स्पाइसी बनाने के लिए आधा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ का लच्छे में बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमें भूनना नहीं है, सिर्फ इसमें गलाना है। तो हमने मसाले के साथ प्याज को अच्छे से मिक्स करके इसको पकाएँगे। हमें ये तब तक पकाना है जब तक कि तेल रिलीज होके ऊपर ना आ जाए। तो देखिए ये हमारा अच्छे से पक चुका है, तेल अच्छे से रिलीज हो गया है और हमारा प्याज भी देखिए अच्छे से गल चुका है, मसाला भी भुना चुका है। तो ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब इसमें हम ग्राइंड किया हुआ मटर मटर ऐड कर देंगे। तो हमने मटर को ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा मटर और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो हमने नमक इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें हम पानी इस्तेमाल करेंगे। तो हम एक कप इसमें पानी डाल रहे हैं। अगर आपको गाढ़ा बनाना हो तो कम पानी डालिए और पतला करना हो तो पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं आप। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक सीटी आने देंगे। तो देखिए एक सीटी आ चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब हम इसको ढक्कन को खोलते हैं। तो देखिए ये हमारा ठंडा हो गया है। अब जब हल्का गर्म रहे तभी इसमें आधा चम्मच हम गरम मसाला ऐड करेंगे। बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे। बाद में गरम मसाला ऐड करने से इसमें जो है मसाले की खुशबू और टेस्ट बना रहेगा। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक्कन को बंद कर देंगे। थोड़ी देर बाद देखिए हमने ढक्कन को खोल दिया है। अब इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे हमने बाउल में निकाल लिया है।
अब इसके लिए हम तड़का तैयार करेंगे। तो हम एक कलछी में एक बड़ा चम्मच घी लेंगे और इसको हमें बहुत तेज़ गरम करना है। तो देखिए घी बहुत तेज़ गरम हो चुका है। अब इसमें पाँच सात कली हम लहसुन की ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम फ्राई करेंगे। तो देखिए ये गोल्डन हो गया है। अब इसमें दो लाल सूखा मिर्च ऐड करेंगे। दो लंबाई में कटा हुआ हरा मिर्च ऐड करेंगे। लच्छे में कटा हुआ हम इसमें अदरक ऐड करेंगे और सभी को अच्छे से तड़कने देंगे। तो देखिए ये हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अब इसमें हम तड़के को ऐड कर देंगे। इसके ऊपर से तड़के को इस तरह से डाल देंगे और इसको ढक देंगे ताकि तड़के की खुशबू जो है हमारी रेसिपी में अच्छे से हो जाए। अब देखिए ये इसको हम धनिया की पत्ती से गार्निश कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा हरे मटर से कितना ही चटपटा और टेस्टी दाल बन करके तैयार हो चुका है। तो देखिए दोस्तों, इसकी रंगत देखिए और इसका स्ट्रक्चर देखिए, है ना बहुत ही टेस्टी दाल। तो ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।